Hello Friends, आज की वीडियो में हम देखेंगे कि हम embroidery flosses को ऑर्गेनाइज करके कैसे रख सकते हैं और दूसरा आज हम देखेंगे कि हम फ्लॉसेस को bobbin पे वाइंड कैसे कर सकते हैं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जब हम लोग एम्ब्रॉयडरी स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे हमारे फ्लॉजेस इंक्रीज होने लगते हैं तो उस केस में एक क्वेश्चन अराइज होता है कि हम अपने फ्लॉजेस को ऑर्गेनाइज कैसे करें। बहुत सारे मेथड हो सकते हैं फ्लॉजेस को ऑर्गेनाइज करके रखने के। कुछ लोग इन स्किन्स को पॉलो बैग में ही स्टोर करते हैं जैसे ही आते हैं, या फिर कुछ लोग इन्हें इन स्किन्स को ड्रॉर में रख लेते हैं, कुछ लोग इन्हें प्लास्टिक कंटेनर में रखते हैं, कुछ लोग सील किंग में इन स्किन्स को रखकर कोड मेंशन करते हैं। बट कुछ लोग क्या करते हैं कि प्लास्टिक बॉक्स में bobbins पर वाइंड करके इस इंडिविजुअल स्किन को bobbins पे वाइंड करके उसका कोड मेंशन करके उन्हें ऑर्गेनाइज करके रखते हैं। सो organise करके रखने के बहुत सारे मेथड हो सकते हैं। आपको वो मेथड ढूंढना है, वो मेथड यूज़ करना है जो आपके लिए सूटेबल है। फ्रेंड्स, मैं फ्लॉजेस को इस तरह के कंटेनर में स्टोर करती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस कंटेनर का जो साइज़ है, ये प्लास्टिक का कंटेनर है, इसका साइज़ है nine inches by twelve inches. Nine inches by twelve inches का एक कंटेनर है और इसमें ऑलमोस्ट मैं अपनी पूरी ही एम्ब्रॉयडरी टूल किट को रख लेती हूँ। जैसे कि देखिए फ्रेंड्स, ये ट्रेसिंग टूल्स हैं। इसके बाद यहाँ पर आप देखें तो ये पिन कुशन है, pearl head pin and scissor and needles. Then friends, ये सारे ही स्ट्रैंडेड कॉटन थ्रेड हैं और ये मेटालिक थ्रेड्स हैं। ये मेरे पास इस तरह के रील में है, golden and silver and few more shades are there. ये गोल्डन है, ये ब्लैक है, ये सिल्वर है, ये कॉपर है और ये blue kind of light blue shade है। ठीक है फ्रेंड्स, अब एक और चीज़ मैं साथ के साथ आपको बता देती हूँ कि मैं इन थ्रेड्स पर, ये मेटालिक थ्रेड्स पर मैं ये मास्किंग टेप लगाती हूँ इसके एंड पर। आप देखेंगे मैंने सब में लगा रखी है इसके एंड पर। ये इसमें नहीं लगाई क्योंकि आप देख रहे हैं, मैंने आपको बताने के लिए नहीं लगाई है कि ये इस तरह से खुल जाता है। इस एंड को रोकने के लिए ये जहाँ पर एंड आया इसके ऊपर छोटा सा पीस मास्किंग टेप का इस तरह से लगा देते हैं। इससे क्या होता है, ये खुलता नहीं है। इन इन थ्रेड्स पर ये मास्किंग टेप लगाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये तो रुक जाता है। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि इस तरह के ये जो bobbins में मैंने वाइंड किए हुए हैं थ्रेड्स इंडिविजुअली, ये दो तरह के बॉबिन मैंने यूज़ की हुई हैं।
आप कोई भी bobbin यूज़ कर सकते हैं, मार्केट में बहुत सारी अवेलेबल हैं, जैसे कि plastic bobbins, wooden bobbins, card bobbins, thicker cardboard bobbins, there are so many options, आप उनमें से चूज़ कर सकते हैं। बट इन केस आपके लोकल uh, एरिया में या आपके घर के पास ऐसी bobbins नहीं मिलती हैं या फिर आप उन्हें घर में खुद बनाना चाहते हैं, तो फ्रेंड्स इस तरह की बॉबिन आप घर में बना सकते हैं। मैंने इन bobbins को घर में बनाया है, इसका लिंक भी मैं आई बटन पे शेयर कर दूंगी, आप जाकर चेक कर लीजिएगा। ये मोटी, ये थिकर हैं cardboard bobbins, these are thinner card bobbins. मैंने इन दोनों को बनाना उस वीडियो में बताया है फ्रेंड्स। आप इस तरह की बॉबिन घर में भी बना सकते हैं। अब फ्रेंड्स हम देखेंगे कि इन इंडिविजुअल थ्रेड्स को बॉबिन पर वाइंड कैसे कर सकते हैं। कि इस तरह की बॉबिन मान लीजिए आपने बना ली या फिर आपने मार्केट से परचेज कर ली, तो फिर इस थ्रेड को हम बॉबिन पे वाइंड कैसे करेंगे उसका पूरा प्रोसीजर मैं आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स देखिए, मैंने ये होममेड बॉबिन ले ली है, इस पर मैं इस फ्लॉस को वाइंड करके दिखाऊंगी आपको। सबसे पहले मैं इस बॉबिन पे इस फ्लॉस का कलर कोड मेंशन करूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये एंकर का थ्रेड है। फ्रेंड्स मैं एक्चुअली एक ब्रांड के थ्रेड्स नहीं यूज़ करती हूँ, मैं कई ब्रांड के थ्रेड्स यूज़ करती हूँ, इसीलिए सबसे पहले मैं कलर कोड मेंशन करने से भी पहले जिस भी ब्रांड का थ्रेड मैं वाइंड करने वाली हूँ उस ब्रांड के नेम का फर्स्ट लेटर मैं यहाँ मेंशन करती हूँ, ताकि मुझे पता चले कि ये कौन से ब्रांड के थ्रेड का कलर कोड है। ठीक है फ्रेंड्स, ये एंकर है, आप देख पा रहे हैं, तो मैंने सबसे पहले यहाँ पर ए मेंशन कर दिया। इसके बाद इसका कलर कोड है ज़ीरो सेवन टू ए, मैंने कलर कोड भी मेंशन कर दिया है। ये जो मैंने पेन यूज किया है ये ब्लैक परमानेंट मार्कर है, इससे मैंने इस पर कलर कोड मेंशन कर दिया है। अब इसके बाद मैं इस फ्लॉस को पूरा अनवाइंड कर लूंगी और उसके बाद उसे इस बॉबिन पर वाइंड करूंगी। सबसे पहले मैं इसे पूरा खोल लूंगी। फ्रेंड्स, जब भी आप फ्लॉस को पूरा खोल रहे हो तो एक चीज का ध्यान रखें कि आपके पास स्पेस सफिशिएंट हो। आप थोड़े से स्पेस में पूरा धागा ना खोल के रखें, इससे वो टैंगल हो जाएगा। आप floor, floor is the best way, आप फ्लोर का यूज कर सकते हैं। जैसे कि ये हाइट पर टेबल है, मैंने यहाँ से जब भी पूरा फ्लॉस खोलकर मैं जमीन पे गिरा दूंगी। इस केस में जमीन जो फ्लोर है आपका वो क्लीन होना चाहिए। अब फ्रेंड्स मैं इस पूरे फ्लॉस को अनवाइंड कर रही हूँ। अनवाइंडिंग का प्रोसेस थोड़ा सा फास्ट होगा क्योंकि इस अनवाइंडिंग पर स्पेसिफिकली एक अलग से वीडियो बनी हुई है, मैं उसका लिंक आई बटन पर दे दूंगी, आप जाकर उसे चेक कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स अदरवाइज ये वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी।
इस तरह से फ्रेंड्स मैंने पूरा फ्लॉज अनवाइंड कर लिया है। अब मैं इसे वाइंड करना शुरू करूंगी। पूरा फ्लॉज अभी ज़मीन पे गिरा दिया मैंने खोलकर, फ्लोर मैंने क्लीन कर लिया था। अब इस तरह से मैं वाइंड करना शुरू कर रही हूँ। एक हिस्से को यहाँ पर मैंने पकड़ा, इस पर मैंने एक दो बार धागा लपेटा। आप पकड़ के रखने की इसको ज़रूरत नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स। वाइंड कर रहे हैं हम। इसे वाइंड करते हुए आपको एक चीज का ध्यान यहाँ ये रखना है कि ये जो कलर कोड मेंशन है ना धागा, इस पर हमें वाइंड नहीं करना है। और फ्रेंड्स वाइंड करते हुए यहाँ पर इतना स्पेस खाली छोड़ना है। मैं आपको बताती हूँ क्यों खाली छोड़ना है स्पेस। देखिए फ्रेंड्स, जब ये पूरा वाइंड हो जाएगा ना, तो इसके बाद जस्ट आपको ये ऐसे प्रेस करना है, ये रुक जाएगा। इस पर हमें मास्किंग टेप लगाने की जरूरत नहीं है। वो हमें मेटालिक थ्रेड में जरूरत थी क्योंकि उसका टेक्सचर ऐसा है, वो खुल जाता है, बट ये नहीं खुलता, इस पर हमें मास्किंग टेप लगाने की जरूरत नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमने वाइंड कर दिया थ्रेड पूरा और यहाँ पर हमने ये स्पेस छोड़ दिया। अब मैं आपको बताती हूँ हमने स्पेस छोड़ा क्यों है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी हम इन सिक्स स्ट्रैंडेड थ्रेड का यूज करते हैं तो मान लीजिए हमने थ्री स्ट्रैंड्स इसमें से यूज किए, तो थ्री स्ट्रैंड्स जो बच गए उन्हें हम सेम कलर की bobbin में यहीं पर वाइंड कर देते हैं, इस स्पेस में यहाँ वाइंड कर देते हैं। इससे क्या होता है, वो वाला जो थ्री स्ट्रैंड्स हमारे बचे हैं वो वेस्ट नहीं होते और इन फ्यूचर जब भी, भी हम ये कलर यूज कर रहे हैं तो वो वाले जो थ्री स्ट्रैंड्स हैं वो यहीं पर हमारे पास लिपटे हुए हैं, तो हम यहीं से उन्हें यूज कर लेंगे। मैं दिखाती हूँ इन्हें मैं कैसे वाइंड करके रखती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, ये भी एंकर का ही थ्रेड है। इसमें प्रैक्टिकली bobbin में तीन सेक्शन होते हैं जिस तरह से मैं इन्हें यूज करती हूँ। पहला कलर कोड, हमने कलर कोड मेंशन कर दिया मैंने। ये देखिए, ये भी एंकर का थ्रेड है, यहाँ ए मेंशन है। इन केस आप सिर्फ एक ही ब्रांड के फ्लॉजेस यूज करते हैं तो आपको ये फर्स्ट लेटर मेंशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप जब एक ही ब्रांड यूज कर रहे हैं तो उसको लिखने की जरूरत नहीं, सिर्फ आप कलर कोड मेंशन करें और स्टार्ट कर दें। फर्स्ट सेक्शन है, bobbin में तीन सेक्शन है। फर्स्ट सेक्शन है आपने कलर कोड मेंशन किया, सेकंड सेक्शन में आपने पूरा फ्लॉज को लपेट दिया और तीसरे सेक्शन में ये जो थ्री स्ट्रैंड्स मेरे बच गए थे मैंने उन्हें वाइंड कर दिया। तो इससे क्या हुआ, इन फ्यूचर जब भी मैं इस रेड को यूज करूंगी तो मेरे पास इसमें थ्री स्ट्रैंड्स यहीं पर अवेलेबल है, मैं यहीं से इन्हें यूज कर लूंगी। फ्रेंड्स, अगर bobbin पे लपेटते हुए आपका थ्रेड उलझ रहा है, यहाँ पर एक बार आपने खोल दिया, bobbin पे लपेटते हुए उलझ रहा है, तो आप क्या करें, जितना लपेट चुका है ना उसके बाद वाला आप कट करें, उसे एक बार सुलझा लें और उसके बाद दोबारा से जो बचा हुआ थ्रेड है उसके ऊपर लपेट दें। फ्रेंड्स, हमने इंडिविजुअल bobbins पे फ्लॉज वाइंड करना सीख लिया। अब जब हमने bobbins में फ्लॉज वाइंड कर लिए तो हम अब उन्हें किस सीक्वेंस में बॉक्स में मेंटेन करेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, ये आपका पर्सनल कन्वीनियंस हो सकता है, हो सकता है आपके लिए कलर कोड के सीक्वेंस में रखना कंफर्टेबल हो। जैसे कि कलर कोड है 11, देन आप रखें 12, 13, 14, 15, 16, इस तरह से सीक्वेंस में आप मेंटेन करें। uh, मेरे लिए सीक्वेंस में मेंटेन करना कंफर्टेबल नहीं है बिकॉज मैं कलर कोड के अकॉर्डिंग I am not working, मैं शेड के अकॉर्डिंग काम करती हूँ। जैसे कि मैं सारे पिंक एक साथ रखती हूँ, सारे रेड एक साथ, सारे ऑरेंज एक साथ, सारे येलो एक साथ, ब्लू एक साथ, ग्रीन एक साथ। सो, ताकि मेरे पास पता हो मुझे मेरे पास कि पिंक के कितने शेड हैं, ग्रीन के कितने शेड हैं, मेरे लिए ये कंफर्टेबल है। अब देखिए फ्रेंड्स, ये आपकी कन्वीनियंस हो सकती है, आपके लिए कौन सा मेथड कंफर्टेबल है, आप इन bobbins को कौन से सीक्वेंस में अरेंज करके रखेंगे। फ्रेंड्स देखिए, ये सारे आपको कलर वाइज ही दिखेंगे मेरे बॉक्स में, लेकिन आपको हो सकता है लग रहा हो कि ग्रीन यहाँ भी है और यहाँ भी है। तो फ्रेंड्स देखिए, मैं आपको बताना चाहती हूँ, ये जो दो बॉक्सेस हैं, दो सेक्शन हैं, ये दोनों सिर्फ एंकर के थ्रेड के हैं, बाकी ये सारे अलग ब्रांड के हैं, लेकिन ये सिर्फ एंकर के हैं, इसीलिए मैंने इन्हें अलग मेंटेन किया। लेकिन अगर आप विद इन बोथ देखेंगे ना, इन दोनों के बीच में विद इन देखेंगे तो देखिए रेड सब एक साथ हैं, ब्लू एक साथ हैं, पर्पल के सारे शेड एक साथ हैं, देन सारे ग्रीन एक साथ हैं, सारे येलो एक साथ हैं, फिर पिंक एक साथ हैं। तो मैं, मेरे लिए यही मेथड कंफर्टेबल है कि मैं सारे शेड्स एक साथ रखती हूँ। आपके लिए कोई और मेथड वर्किंग हो सकता है। अब फ्रेंड्स क्वेश्चन आता है कि मैं इन फ्लॉसेस को इस तरह से ऑर्गेनाइज करती ही क्यों हूँ, ऑर्गेनाइजेशन में करती क्यों हूँ। पहला कि मुझे शेड्स का पता चल जाए कि मेरे पास पिंक कौन कौन से और कितने हैं, रेड हैं तो कौन से हैं, कितने हैं, कितने शेड्स हैं, कौन कौन से कलर, ताकि मेरे को एक बार देखते ही पता चल जाए हाँ मेरे पास ये सारे ग्रीन है और मैं इजीली चूज कर लूँ। दूसरा रीजन होता है फ्रेंड्स, मुझे कलर कोड का पता करना। मान लीजिए मेरे पास ये वाला थ्रेड खत्म हो गया, ये देखिए ये एंकर का ही थ्रेड है, ये खत्म हो गया है। अब इन केस जब खत्म हो गया तो मेरे पास इसका कलर कोड है, कलर कोड की हेल्प से मैं इसे इजीली रीस्टॉक कर लूंगी, मार्केट से जाकर खरीद लूंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या है, ये एंकर का 301, मैं इजीली मार्केट में जाकर इसे रीस्टॉक कर लूंगी। बिकॉज कलर कोड का पता होना क्यों जरूरी है, क्योंकि मान लीजिए आपका एक प्रोजेक्ट चल रहा है, प्रोजेक्ट बीच में है और कोई 2-3 शेड खत्म हो जाते हैं, आप उन्हें कैसे रीस्टॉक करेंगे एग्जैक्ट शेड, क्योंकि अगर आपका एक प्रोजेक्ट चल रहा है तो आपको तो एग्जैक्ट शेड चाहिए ना, आप उसे चेंज नहीं कर सकते। तो अगर आपके पास कोड होगा तो आप इजीली उस एग्जैक्ट शेड को वापस रीस्टॉक कर पाएंगे। इसीलिए फ्रेंड्स इस कोड नंबर का पता होना बहुत जरूरी है, because code number is the identification of that particular shade. इसीलिए फ्रेंड्स मैं फ्लॉजेस को ऑर्गेनाइज करती हूँ। पहला रीजन कि मेरे को पता हो मेरे पास कौन कौन से शेड्स अवेलेबल हैं, दूसरा रीजन कि मेरे को कलर कोड का पता हो। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, थैंक यू वेरी मच।